दर्शकानू सला दित्ती जन्दी है के एस प्रोग्रम विच कीते गए दाव्यांदी प्रमानकता दी जांचकार लैंड कोई टॉरिस्ट वीजा अप्लाई करना चाहता है समय समय थे एक्सपर्ट्स नो इसमाज जरी तो अगरू करा जांदे आज मेरना बेस्ट वर्सी तो पर भी पाले हैं जी पहला स्वागत कर लिए रसल बहुत-बहुत स्वागत रहे हैं तो स्टुडेंट वीजा नो आतार चाहिए यह उडा है जब के अख्म सब्सक्राटर के यहां सब्सक्राइब बनेक्ड पच्ञ करना जो chests जेद सब्सक्राइब बच्छ कने जो एसन गजिशूटर बनाने के लिए आज की डिए में चीड़े में जिसको देखे संब्सक्राइब करना चाहिए जिसको इस बच्छा जो बच्छा प्रोफाइल मैच करता है वेलंगूर जो बच्छा प्रोफाइल मैच नहीं करता जो सिंगापूर, साइप्रस, मलेशिया के लिए हैं वो भी बोलता है कि मुझे कैनडा एकमार रिस्क लेना है तो यह मतलब नौन जनौन स्टुडेंट्स जो में पहुंचे हैं तो कही ने कहीं में एकमार के पास वर्कलोड बहुत ज्यदा हो जाए और उसमें क्या कि कहीं बार नौन जनौन स्टुडेंट्स को वीजे भी लें लें लाइक विदाव डायल्स परसंडेज अच्छी थी उन भीड़ तो हो गया और ओर अगर जब और ट्राउड होगा तो पोगा क्या उसमें गहीं ने कहीं जन्मन स्टुडेंट्स भी पीसे गए यह एक में रिजन था सेकंडली अगर हम जन इंटेक की बात करें तो जन इंटेक में घबराने की जूरूरत नहीं है टाइम पर आप फ क्राइटेरिया या कोलेज का क्राइटेरिया या उनिश्टी का क्राइटेरिया मीट करना होगा आप ठीक है विद्धाउ डाल रहे हैं या पांस बैंट पर डाल रहे हैं या साढ़े पांस बैंट पर डाल लेकिन कौन से बच्चे परसंटेज की परसंटेज बहते हैं आपके वीजा निकलेगा आज की डेट में बहुत बड़ी जदो जहाद है वाफर लेटर के लिए क्योंकि आज की डेट में जो कॉलेज का वोलूम बढ़ा है वो 300%, 400%, 500% मनलब जो स्टूडेंट की सीटे जितनी हैं उससे 300 गुना, 400 गुना, 500 गुना, 700 गुना अप्लिकेशन स को पहुंची है, मैंपावर वही है, विस्वोर्स वही है, तो यह एक रीजन है कि इसमें पहले आओ, पहले पाओ वाली बहुत दोड़ भी है, कुछ कोलेज आज की डेट में यह भी देख रहे हैं कि इतनी भी अप्लिकेशन सुस्मान, जो सबसे अच्छे बस और वीजा भी निकल रहे हैं, जी, बट कीप इन माइड टैंसन वाली बात नहीं है, अगर आपका जैन इंटेक निकल जाता है, ड़स नोट मीन कि आप लेट हो गये हैं, आप मैं इंटेक के लेट प्राइट कर सकते हैं, बट अगेन आपकी इसे रिक्वेस्ट है, कि टाइम प्राइम रहते हैं, बीड की तरफ से पहले बात जाईए ही मत, ठीक आज की डेट में अगर आपने सक्सेस रेट हाई रखना है तो थोड़ा आउटर स्कार्ट में जाईए, प्लस में अगर कोलेज भी है तो ऐसी जिगह लीजिए जहां पर थोड़ा सा बच्छा पहले कम ग पर किस टाइम पर फाइल लग रही हैं, यह चीज़ें मैच करती है, तो अगर कोई हमारे पास ऐसी प्रोफाइल भी काती है, तो हम पहले ही स्टूडेंट को बताते है कि पर्टिकुलर तु कहा जा सकता है, किस प्रोविंस में जा सकता है, कहा तेरा सक्सेस से ठाई रहेगा इस तरीक्के से करने से कहीं नहीं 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 निकल दाओ थे कॉंपुटिशन के लो यहां सीट्स दी अवेबिल्टी काट जड़ी रह जानती है जो बच्चे करने से काम नहीं नहीं जानती है लेकिन अश्चलिटी ऐसी नहीं है जब प्रैक्टिकली बच्चा पहुंचता है वहां देखता है कि रिष्टेदार दो दिन काम आते से ज़़े नहीं है अब एरपोर्ट पिक अप हो गया, इस ही में है अप होती है इसके लावा कुछ भी नहीं है लेकिन उसके बाद वहीं बच्चे बाद में बाहर दुसरी जगह अपना घर लेकर रहते हैं तो भीया, एमबसी के भी लिमिटेशन हैं, हरे कोलेज की भी अपनी लिमिटेशन हैं, आप अगर सेंटर, सीबीडी सेंटर की बात करोगे तो कितना बच्चा जाएगा वीजा ओफीशुल भी आज की गियुक्त ज़्ट этом के चीज गोडेशन हैं लेकिन जो आउटेस कंपते हैं वहां बच्चा कम जाता है कि उसके सटसेट रह भी रहते हैं कुछ प्रोवियंस हैं जहां का सखसेट आज की डेट में भी 95 परसेंट या 100 परसेंट के असपास हैं तो यह चीज़े आपने देखनी होगी समझनी होगी उसके लिए आपको पाइंटमेंट लेके एक बार मिलिए अगर आपका वीजा रेजेक्ट हो चुका आई एक बार म सब्सक्राइब को परसेंट में अगर जाना कि आपको फिरस नहीं हैं जो जो आज की डेट में जा रहे हैं ना तो वहां तो जितने भी कह सकते हैं रेस्टोरेंट्स या प्रपना क्याना में और जो कोल्सेंटर्स है जो भी मतले एंप्रोवियर्स हैं वहां पर एक बड़ी प्लेट्स लगी नो वैकेमसी। पहली बात। दुसरी बात जो बच्छा इंटल में जा डाही है। बच्चा कम है शीट मिल जाएगी और वहां पर भी काम है। चोड़ा सा एक्जम्पल है। सिंटनीशीटी है। सारे जोब कर रहे हैं किसी को एक महिने बाद मिल गी किसी को दो महिने बाद मिल गी किसी को जाते ही जोब मिल गी उसी तरीके से और भी एरियाज हैं जहां पर सिड्टी की बात करें तो यह नौवाश कोशिया में पढ़ता है अगर और भी इसका बात करें जिसे नियागरा है ठीक ह औसवा है यहां पे जो कोलेजीज हैं बच्छा सोचता है वह गंटे के डिफरेंस पर बैरी है जो जिन कोलेज जहां पर है तो यह मलब ऐसा नहीं है कि यहां पर जॉब्स नहीं है जॉब्स है बच्छे को थोड़ा सा मेंटली अपने आपको प्रिपेर करना पड़ेगा थोड जाते हैं वह गया कि. ऐसे चैन का को आपको सब्सक्रा तक किरेंगा यह एक नहीं है कि वह किलेंट है मंदने आट यह जेडियständो सब्सक्राइब इस चाहँ हो किपर सकते हैं मेरि का रिकर्षान का कमें पर जाता है अघुडिक कीicano उन्हें जाते हैं जैन एक लाइक आप यह कह सकते कि जैन इंटेक में थोड़ा सा बच्चों को जोग कम मिलती है रीजन कि एक तो ठंड होती है उपर से बरफ किरती है और तुछा सेटल होने में बच्चे को टायम ले जाता है जैन के जस्थ बात महीं इंटेक आदा जो महीं जो होता है तो मही में Mostly students चुटिया लेते हैं तो लो एक तरह से हमारे इंडिया से जो कहना में weather है यहां ठंड है तो वहां बहुना है, यहां गर्मी है तो वहां भी गर्मी है, लेकिन यहां गर्मी ज्याद है, टो आप इतनी ही नहीं पढ़ती है। तो उसमें बच्चा अपने आपको फुल टाइम जो करता है, फुल टाइम जो करके वो अगले सेमेस्टर के अपनी फीस निकाल लेते हैं, तो जैन में जो जा रहे हैं बच्चे वो इस चीज़ का एडवर्टेज जरूर लेंगे, कि उनको छुटिया मिलेगी, पूरे चार मही जो बच्चे मही में जाते हैं, तो मही के बाद उस सेप्टमर देख पढ़ते हैं, तो फिर उनको अगले ये चांस मिलता है, जी, सो कोई भी कल बात करना चाहंदे हो, कोई चीज़ चाहनना चाहंदे हो, कैनड़ आस्ट्रिया, न्यूजिव जिलेंड, विदाओ आउज सब्सक्राइब करना चाहंदे हो, इस नंबर देख पता कर सकते हो, बच्चे जड़े सब्सक्राइब नहीं जा पाए, अप्लाई नहीं कीता जा, रिजेक्शन आ की, फिर तो कॉलेज नहीं मिल रहा है, रिजेक्शन आ सकती हो, कि मही दे ली ऐलिजिबर हो गे? पहले बात तो जो जेन, अपना सेप्टमबर में जिनके रिजेक्शन आई है, अगर उन्होंने थोड़ा सा भी स्मार्टली वर्क किया है, तो उनको ऑफ़र लेटर जेन के मिले होंगे, जो चाहे तो उसनों अपने जाहा है, पाशी दा स्मार्टली था कहलो है, या पाशी हैं कि उन्होंने जैन में फते पा लेनी है, वीजा निकल जाएंगे, जो घूमते रहें कि नहीं जी अभी फाइल ने लगवानी, अपनी फीस वापिस मंगा लिए है, फिर कोलें दूसा स्लैक कर रहे है, तो टेंचन रहने की बात नहीं है, जैन में अगर आपका नहीं होता पूरा वक्त है, और पूरा एक वो भी है, इंसिदेंट भी है कि उसकी पहली बार रिजेक्शन सही है, सेकंड डाइम उसको उसकी च्वाइस का कोलेज या कोर्स नहीं मिलाया, तो तो अगर यह चीज़ बच्चा के बताता है, तो वीजा ओफिसर समझते हैं और बच्चों क समा कतमों करके चर्चा के नहीं दा सकंगे, शुक्रिया तानवात साहीं, नमबर फ्लेश कीता जा रहा है, जाने जाने फेरका मंगा, इस नमबर दे कॉल करके तुस ही अपना स्वाल साज़ा कर सकते हो, हर तरह दे जानकार ही ला सकते हो, फिल हाओ देले मेनों दे तानवात!